मेरा नाम आनद कमरेश्तिर पार्ठी है आप दिन्दाज भुझपुरिया चैनल पर मुझे देख रहे हैं दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो के जरिये एक बड़ी खबर बताने जाने वाला हूँ जी हाँ एक बड़ी खबर आपको असल में बताऊंगा सिनेमा भुझपुली के चुबलिस्टा दिनेश लाल यादो निरहुआ को कोरुणा हो गया है जी हां दिनेश लाल यादो निरहुआ को भी पॉजिटिव हो गए हैं यह खबरें कई जगे से मैं ने सुनी और मुझे ये बताया जा रहा था कि वहीया निरहुआ इस संत्रमन से पूरी तरह से प्रभावित हो गए हैं, फिर मैंने सोचा कि आखिर ये सच क्या है इसके पीछे, यो कि आजकल फरजी ख़बरों का भी फरजी वारा चल रहा है, बहुत सारी जूठी ख़बरें आपको तमाम सोशल मीडिया साइट्स पर नज़र आ जाएंगे, तो इस ख़बर उनके मैनेजर सनी शाह को फोन किया, सनी शाह से मेरी क्या बात चीत हुई, निरहुआ के कोविट को लेकर सनी शाह ने क्या कहा, ये आप लोग सुनिये मुझे बताया जा रहा है कि दिनेश लाल यादो निरहुआ, भोचपुरी स्रेमा के जूबली स्टार, वो कोरोना पॉजिटिव हो गए है, आप उनके मेनेजर है, मुझे पताईए इस बार के क्या सच्चाई है, आपके माधियन से भी पता चला है, हमें पता करने दीजे सक आपको इस बारे कोई जानकारी नहीं है अभी तक? ना, अभी तक नहीं है, क्योंकि पहले ही आपने भी पताया, अभी जास हमें आपके माधियन से पता चली है, तो सुबब दीजिए हम पत्याक कर लेते सर, ठीक है, मतलब अभी ये बात पुरी तरह से सकते नहीं है, ना, उस ताइम ते दिनेश जी ठीक थे? एकदम बढ़िया थे, तहां है, दिनेश लालया दो कहां है, और क्या कर रहे हैं? तो शूटिंग पे हैं, तहां पर? बादा में शूटिंग पे हैं, अपनी नहीं फिल्म के, तो फिलाल इन खबरों के आपको कोई जानकारी नहीं है? न वो मुझे पता करके बताएंगे, अला कि खबर को कन्फरंट करना तुरन जरूरी था, फिर मैंने एक बार फिर से दिनेश लालया दो निरहुआ को कॉल किया, और इस बार फोन लगा, दिनेश जी ने मुझे बताया, कि भाई, वो पूरी तरह से सुरक्षित हैं, पूरी तर रहे हैं, आप लोग समझ लीजे कि किसी भी स्टार के खिलाब जूटी खबरें आपको नहीं चलानी चाहिए, इस तरह से जूटी बातों को प्रसारित नहीं करना चाहिए, और निरहुआ के तमाम फैंस के लिए ये बात जुरू सुकून बरी हो सकती है, रात बरी हो सकती है कि निरहुआ पूरी तरह से सुष्थ हैं, निरہुआ से जो मेरी बात चीत हुई, उन्होंने मेरा हाल चाल पूछा, और मैंने जब कहा कि दिनिशाय इस तरह के बात चल नहीं है, तो उन्होने कहा कि इस साली बातें फरजी हैं, और इनमे पोई हखीकत नहीं है, वो पूरी तरे से स्वस्थ हैं और पांदा में अपनी नई फिल्म सपका बाफ अंगुठा चाप की शूटिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको यह बताऊंगा बताने जा रहा हूं कि भईया यह खबर पूरी तरह से फर्जी है निरुवा स्वस्थ है ठीक है और उनके कोविट पॉस्टिव होने वाली बात पूरी तरह से छूटी है अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो आप शेर कीजिए और तमाब खबरों के लिए बिंदास भुश्परिया चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और साथ ही साथ आपको इस बारे में क्या कह पे है नमस्कार